ओम शांति। आज 29 जनवरी 2023 है और प्यारे बाबा ने हम बच्चों को महादानी बनने के लिए कहा। हमें महादानी बनना है तो हमें तीन प्रकार से अपने आप को बिज़ी रखना है दान देने के लिए। मनसा के द्वारा हम सदा शक्तियों का दान देते रहें, अपनी वाणी के द्वारा, वचनों के द्वारा हम ज्ञान दान देते रहें और अपने कर्मों के द्वारा हम सदा गुणों का दान देते रहें। हमें केवल महादानी ही नहीं बनना, लेकिन साथ में अटल और अखंड महादानी बनना है, निरंतर और सहज बनना है। प्यारे बाबा ने आज हम बच्चों को वरदान दिया, सहन शक्ति का कवच पहन संपूर्ण स्टेज को वरने वाले विघ्न जीत भव। बाबा ने आज हम बच्चों को विघ्न जीत भव का वरदान दिया। अपनी संपूर्ण स्टेज को प्राप्त करने के लिए एक सुंदर कवच बाबा ने आज हमें पहनाया है और वो है सहन शक्ति का कवच, यानी द पावर टू टॉलरेट। जब हमारे अंदर सहन शक्ति आ जाती है तो सहन शक्ति एक ऐसी शक्ति है जिससे हम अपने आप को किसी भी परिस्थिति में, कैसी भी सिचुएशन में, कैसे भी लोगों के साथ चला सकते हैं। क्योंकि आप देखेंगे कि हमारा अंदर से उमंग उत्साह तो बहुत होता है, चाहे सेवा करने का उमंग उत्साह हो, चाहे स्व के पुरुषार्थ के लिए कुछ हम प्लान्स बनाते हों, लेकिन कोई भी बात हमारे सामने आ जाती है या कोई हमें कुछ कह देता है या कोई ऐसी चीज़ जो हमारे अनुसार नहीं होती है तो हम उसे सहन नहीं कर पाते, हमारा मूड चेंज हो जाता है, हमारे अंदर वो कैपेसिटी नहीं रहती कि हम उसे पार कर पाएँ। और जब हमारा उमंग उत्साह डाउन होता है तो हम विघ्नों में आ जाते हैं। कोई भी विघ्न, कोई भी बात हमारे सामने आती है तो वो हमें चैलेंज करती है कि हम अपने कैपेसिटी से थोड़ा सा और ऊपर आकर उस बात को पार कर पाएँ। तो वो शक्ति तभी रहेगी जब हमारे अंदर सहन शक्ति हो, हम अंदर से डिस्टर्ब्ड ना हो, हमारी खुशी ना जाए। तो आज हम सहन शक्ति के कवच का प्रयोग करें कि मैं सहन शक्ति से अपने आप को स्थिर रखूं, अपने उमंग उत्साह को बना के रखूं और चाहे कोई भी परिस्थिति हमारे सामने आ जाए उसको जीत कर अपनी संपूर्ण अवस्था को प्राप्त करूं।
ओम शांति।